अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel ELIF'S COOKING। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपना बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं फ्राइड बेसन की मिर्च, जो बहुत ही मज़े का और इंस्टेंट सा स्नैक है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। पहले हम पनकुट्टी में लेंगे वन टीस्पून ज़ीरा यानी कि क्यूमिन, और फिर ऐड करेंगे सॉल्ट एज़ पर टेस्ट यानी कि नमक, और इसे अच्छी तरह से कूट लेंगे ताकि इसका फ़ाइन सा पाउडर बन जाए। अच्छी तरह से फाइन सा पाउडर बना लीजिए बिल्कुल इस तरह से। अब हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च एक। आप चाहे तो दो हरी मिर्च भी ऐड कर सकती हो अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है। तो अच्छी तरह से सारा कुछ ऐड करने के बाद हमने इसे भी कूट लेना है अच्छी तरह से, ताकि सारा कुछ फाइन सा पेस्ट बन जाए बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए अच्छी तरह से फाइन सा पेस्ट बना लीजिए। और फिर इसमें ऐड करेंगे हम धनिया और पुदीना। धनिया और पुदीने की क्वांटिटी हमने सेम रखनी है। इसे भी ऐड करने के बाद अच्छी तरह से कूट लेना है ताकि बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बन जाए हमारा। और ये देखिए बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बन चुका है हमारा। अब हम इसमें ऐड करेंगे इमली। इमली को आपने पहले से ही भिगो कर रखना है तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए, और फिर इसमें ऐड करना है तकरीबन एक कटोरी इमली है, यानी कि एक टेबलस्पून भरकर इमली है। सारी इमली ऐड करने के बाद इसे भी कूट लेंगे इमली को अच्छी तरह से। और इसमें ऐड करेंगे हम आमचूर पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा आमचूर पाउडर ऐड करेंगे, ऐसी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए आपकी चटनी बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम लेंगे उबले हुए आलू और इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे salt as per taste, ginger garlic paste one teaspoon, one teaspoon लाल मिर्च और वन हाफ टी स्पून टर्मरिक। और फिर इसमें ऐड करेंगे चॉप किए हुए प्याज और चॉप किया हुआ धनिया, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे सारा कुछ। और ये लीजिए आपकी फिलिंग रेडी है। और अब हम लेंगे मिर्चें। आपको मिर्चें बिल्कुल मोटी मोटी वाले लेने हैं, याद रखिए बिल्कुल इस तरह से। अच्छी से मोटी मोटी मिर्ची लेने के बाद हमने इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और इसे बीच में से हमने इस तरह से कट बिठाना है। याद रखिए बीच में से आप इसे कट कीजिए, थोड़ा सा ऊपर की तरफ से ही कट कीजिएगा, नीचे की तरफ से नहीं, बिल्कुल ऊपर की तरफ से कट कीजिए। और इसमें सारे अंदर के दाने जो होते हैं हमने इसमें सारे खाली कर देने हैं। और ये लीजिए आपकी मिर्ची रेडी है। अब हम मिर्ची में वो चटनी फिल करेंगे जो हमने स्टार्टिंग में बनाई थी। बस थोड़ी सी चटनी लेंगे, तकरीबन हाफ़ टी स्पून चटनी लेंगे और इसमें फिल कर देंगे। आपको याद रखना है आपको मिर्ची को अच्छी तरह से खाली करना है और उसके बाद ही चटनी ऐड करनी है। और ये देखिए हमने सारे चटनी फिल कर दी है सारी मिर्चियों में। अब हम वो आलू की फिलिंग लेंगे जो हमने बनाई थी और अपने आलू का अच्छी तरह से छोटा सा बॉल बनाना है और इसे मिर्ची के ऊपर की तरफ प्रेस करते जाना है ताकि सारी आलू की जो है कोटिंग बन जाए आसपास मिर्ची के। और ये देखिए बिल्कुल इस तरह से सारी मिर्चियों को आपको इसी तरह से कोट करना है आलू से। मैं आपको एक और बार करके दिखा रही हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सको। बिल्कुल इस तरह से आपको इसे कोट करना है आलू से। और ये देखिए सारी मिर्चियों को इसी तरह से अच्छी तरह से कोट कर लीजिए और आपके सारी मिर्चियाँ रेडी हैं। अब हम मिर्चों को बेसन से कोट करेंगे। हम पहले लेंगे बेसन, तकरीबन दो से तीन कप बेसन लिया है मैंने। इसमें ऐड किया ginger garlic paste, half teaspoon, salt as per taste.
और फिर ऐड करेंगे बिल्कुल हाफ़ टी स्पून सोडा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि एक अच्छे से हमारे बैटर बन जाए बेसन का। आपको बैटर जो है बिल्कुल थिक सा बनाना है, यानी कि गाढ़ा सा बनाना है। बैटर पतला नहीं रहना चाहिए आपका, बिल्कुल गाढ़ा सा बैटर बनाइए। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए, थोड़ी सी गाढ़ी सी होनी चाहिए, ज़्यादा पतली भी नहीं, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं, बिल्कुल मीडियम कंसिस्टेंसी रखिएगा। अब हम एक mirchi लेंगे और इसे कोट कर लेंगे अच्छी तरह से बेसन से। बिल्कुल इस तरह से आपको ऊपर की तरफ से इसे पकड़ना है और इसे कोट करते जाना है बेसन से। अच्छे से कोट कर लीजिए mirchi को और कोट करने के बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तेल को हमने अच्छी तरह से गर्म करना है और सारा तेल गर्म होने के बाद ही हमने इसमें एक एक कर कर mirchi ऐड करनी है। बिल्कुल इस तरह से ये देखिए अच्छे से मिर्चियों को हमने फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। इसके साइड्स बदलते जाइए टाइम पर ताकि ये जले ना। अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है हमारी mirchi। अब हम इसे निकाल देंगे ऑयल से, स्ट्रेन कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि सारा जो हमारा एक्सेस ऑयल है वो स्ट्रेन हो जाए। और ये देखिए आपकी mirchi बिल्कुल रेडी है। आप इसे गरम गरम सर्व कीजिए। आपको इसे चटनी के साथ सर्व करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी अंदर चटनी फिल की है। अगर आप चाहो तो आप चटनी के साथ सर्व कर सकते हो, लेकिन ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड है। और ये देखिए मैं आपको mirchi को अंदर से कट करके दिखा रही हूँ कितनी मज़े की बनी है और कितनी टेस्टी लग रही है। और ये देखिए आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाजमी तौर पर लाइक कीजिएगा, चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। और ये देखिए कितनी जूसी सी लग रही है अंदर से। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Till then meet in the next video. अल्लाह हाफिज़।